तो एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं अगर बुध आपके अष्टम भाव में स्थित हैं तो ये आपको क्या परिणाम दे सकते हैं। देखिए, अगर अष्टम भाव में बुध है तो बुध को अष्टम भाव में बहुत ज़्यादा अच्छे परिणाम देने वाला नहीं कहा गया, लेकिन फिर भी बुध के कुछ परिणाम बहुत ही अच्छे होते हैं अष्टम भाव में और कुछ परिणाम खराब हो सकते हैं। वो डिपेंड करेगा स्थिति पर। अगर बुध यहाँ पर कोई भी मेल प्लेनेट के साथ बैठा है तो मोस्टली अच्छे परिणाम देगा और अपनी अगर मित्र राशि में, स्वराशि में या खुद के नक्षत्र में भी है तो भी अच्छे परिणाम देगा। अदरवाइज अगर Rahu के साथ या किसी दूसरे क्रूर ग्रह के साथ बैठा हुआ है तो परिणामों में थोड़ी बहुत कमी अवश्य हो सकती है, या जो परिणाम देगा वो अचानक ऐसे परिणाम देगा कि आपको बहुत ज़्यादा कई बार नुकसान भी करा देगा जीवन में, कई बार जीवन में संघर्ष भी करवाता है। लेकिन कई बार आपने ये देखा होगा सूर्य और बुध दोनों साथ ही होते हैं, तो जनरली ये सूर्य के साथ जब भी स्थित होगा ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर ये सूर्य से कंबस्ट है और आपकी कुंडली में अगर बुध बहुत ही अच्छे भावों का स्वामी है, यानी त्रिकोण या फिर केंद्र का स्वामी है बुध, तो निश्चित रूप से परिणाम अच्छे ही होंगे। बाकी मंगल के साथ हुआ तो दिक्कत देता है, और भी किसी दूसरे क्रूर ग्रह के साथ हुआ तो कुछ प्रॉब्लम जरूर देता है। अब आपके सेकंड हाउस पर भी डिपेंड करेगा। सेकंड हाउस में अगर कोई सौम्य ग्रह बैठा हुआ है तो बुध के परिणाम अच्छे हो सकते हैं, अगर कोई क्रूर ग्रह बैठा हुआ है तो बुध के परिणाम खराब भी हो सकते हैं। अब बुध दोनों तरह के रिजल्ट देता है तो हम दोनों तरह के रिजल्ट की ही बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें बुध अगर अष्टम भाव में है तो जातक अष्टम भाव के प्रति बहुत ज़्यादा जिज्ञासु होता है। वो अष्टम भाव की चीज़ों को बहुत ज़्यादा एनालाइज करता है, वो अष्टम भाव के बारे में बहुत ज़्यादा सीखने की कोशिश करता है और फिर वही जो वो सीखता है वो दूसरे लोगों को सिखाने की कोशिश करता है या दूसरे लोगों को वो बताने की कोशिश करता है और अपनी फैमिली के लिए भी वो एक बहुत अच्छा गाइड हो सकता है। अब बुध अष्टम भाव में तो ऐसे जातकों को पीएचडी वगैरह करते हुए आप ज़्यादा देख सकते हैं और ये ऐसे विद्यार्थी होते हैं जो बहुत ही किसी भी विषय की बहुत ज़्यादा गहराई में जाके उसको देखते हैं और इनकी सोच ही इसी प्रकार की होती है। जब ये किसी भी विषय को पढ़ेंगे तो उसमें बहुत गहराई तक ये उतरने की कोशिश करते हैं और इसके बाद भी ये और गहराई तक जाते हैं। तो ऐसे जातकों का एक रवैया होता है, ये हमेशा डीपली अध्ययन करते हैं, बहुत डीप स्टडी करते हैं और ये इनके कैरियर के लिए बहुत ही अच्छी बात हो सकती है। तो जनरली आपने ये देखा होगा कि जो भी लोग पीएचडी करते हैं, जो लोग रिसर्चर हैं या जो लोग साइंटिस्ट हैं, उन्हीं के बुध की ये स्थिति हो सकती है ज़्यादातर। अब बात करें अगर अकल्ट के क्षेत्र में, तो बुध अगर अष्टम भाव में है तो आपकी अकल्ट में रुचि बहुत ज़्यादा होगी और आपको जो अकल्ट का नॉलेज होगा उसको सीखने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा, आपको थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। जैसे ही आप कुछ नया सुनेंगे या कुछ नया देखेंगे या थोड़ा बहुत भी अगर स्टडी कर लेंगे अकल्ट के बारे में तो वो सारी चीज़ें आपके दिमाग में घुस जाएंगी एकदम से।
और उसके बाद आप किसी को भी वो बातें बता सकते हैं जो आपने सीखा है। तो आप दूसरे लोगों को गाइड भी कर सकते हैं अष्टम भाव से रिलेटेड कार्यों के लिए। अब अष्टम भाव में जब भी बुध आते हैं तो अष्टम भाव से रिलेटेड कोई अकल्ट का बिजनेस देते हैं, जैसे कि कोई पामिस्ट्री का बिजनेस है या ज्योतिष का बिजनेस है या जैसे काला जादू वगैरह इस प्रकार के भी कार्य कुछ लोग करते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा गहराई से देता है। यानी ऐसा बुध आपकी जो आर्थिक स्थिति है उसके लिए बहुत हद तक कई बार जिम्मेदार रहेगा। और ऐसा बुध अगर अच्छी स्थिति में है, अच्छे परिणाम दे रहा है, तो आपके पास जो धन का आवागमन है वो हमेशा होता रहेगा और पैसे आपके पास आते रहेंगे। तो अष्टम भाव से जनरली आपको इनकम होती रहेगी, किसी भी तरीके से हो। अब जातक को अगर अष्टम भाव में बुध अच्छी स्थिति में ना हो तो व्यापार में असफलता या बहुत बड़ा कोई नुकसान देता है, लेकिन अगर अच्छी स्थिति में हो तो फिर वो अष्टम भाव से ही आपको हमेशा के लिए जोड़ देता है। अष्टम भाव हमारे अंतिम संस्कार या मोक्ष धाम या हम कब्रिस्तान भी बोल सकते हैं, या इसी प्रकार के जो कार्य हैं, जो मृत्यु से जुड़े हुए कार्य हैं, उनसे हमेशा जोड़कर रखता है। तो ऐसा जातक इसी प्रकार के कार्यों में संलग्न हो सकता है। वो कोई प्रकार का बहुत अच्छे से जांच पड़ताल करने वाला, या जैसे होता है ना पोस्टमार्टम करते हैं डेड बॉडी का, तो उस प्रकार के कार्यों को करने वाला हो सकता है। अब ऐसे जातक जिनका बुध अष्टम में होगा वो दूसरे लोगों को पहचानने में बहुत ही तेज तर्रार होते हैं और कई बार ये बहुत सिंपल दिखते हैं लेकिन इनका पता नहीं लगता, और इनका झुकाव अपने ससुराल पक्ष की तरफ कई बार बहुत ही ज़्यादा रहता है। तो बुध अगर अच्छी स्थिति में है तो जातक दूसरों के व्यवहार को या किसी भी तरह से वो दूसरों की बातों को बहुत जल्दी पकड़ते हैं, लेकिन अपनी बातों को इतनी जल्दी वो किसी के साथ शेयर नहीं करते, अपनी पर्सनल बातों को शेयर नहीं करते। अब बुध आपकी कुंडली में जिन भी भावों का स्वामी होगा, अगर मान लीजिए किसी के टेंथ हाउस का स्वामी है तो आप अष्टम भाव से रिलेटेड काम करेंगे और अष्टम भाव से आपको काफी ज्यादा गेन देगा। लेकिन कई बार ये भी देखा गया अगर बुध आपका टेंथ लॉर्ड है और अष्टम में बैठा हुआ है तो आप में टैलेंट बहुत है, लेकिन आप अपना फेस बिना रिवील किए हुए भी काफी कुछ अर्जित कर सकते हैं जीवन में। तो आपका टैलेंट बहुत ज़्यादा ही होगा, लेकिन आप कई बार जैसे कोई ऑनलाइन काम कर रहे हैं तो आप अपना फेस नहीं दिखाते, या कई बार आप अपना फेस भी दिखाते हैं तो आपको ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिलती है। इसी तरह से बुध जिस भी भाव का स्वामी होकर अष्टम में बैठेगा उस भाव की चीज़ों को वो अष्टम भाव से देने की कोशिश करेगा। तो अगर मान लीजिए आपका लाभ स्थान का स्वामी होकर बुध आ रहा है अष्टम में तो अष्टम से गेन देगा। अगर टेंथ हाउस का स्वामी होकर अगर अष्टम में आ रहा है तो भी आपको काफी ज्यादा गेन देगा। सप्तम का स्वामी होकर आ रहा है तो जीवन साथी की सेहत के लिए अच्छा नहीं है, जीवन साथी बहुत ज्यादा बोलने वाला भी हो सकता है। अगर जनरली अगर सप्तम भाव का स्वामी बुध नहीं है तो भी आपका जीवन साथी बहुत ज्यादा बातूनी टाइप का हो सकता है।
लेकिन उस केस में स्थिति अलग होगी। जब भी बुध सप्तम का स्वामी होगा तो जीवन साथी बहुत ज़्यादा कोई अकल्ट में इस प्रकार का इंटरेस्ट रखने वाला होगा या कोई वो रिसर्चर होगा, यानी उसका काम है वो अष्टम भाव से जुड़ा हुआ होगा और उसकी पर्सनैलिटी काफ़ी ज़्यादा सेक्रेटिव होगी, उसका मन बहुत ज़्यादा सेक्रेट होगा, तो आप उसके बारे में कोई भी आइडिया पहले नहीं लगा पाएंगे। अब बुध ऐसी स्थिति में तो आपका जीवन साथी बहुत ज़्यादा बोलने वाला और कई बार बहुत ज़्यादा मजाकिया भी हो सकता है। अब बुध अष्टम भाव में है तो आपकी फैमिली और आपके ससुराल पक्ष वालों के साथ जो कॉम्बिनेशन है, जो संवाद का जो कॉम्बिनेशन है, वो बनाने में बुध हमेशा मदद करेगा और आपका वार्तालाप हमेशा अपने ससुराल पक्ष के साथ होता ही रहेगा और आपके जो इन लॉज हैं वो काफ़ी इस बात की डिमांड भी आपसे करेंगे। इसी तरह आप अपने मैरिज के बाद कोई अपने ससुराल पक्ष के साथ जुड़कर बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं। अब बुध यहाँ से देखता है आपके सेकंड हाउस को, तो सेकंड हाउस को देखने से अगर बुध की स्थिति अच्छी है तो धन का आपको आगमन हमेशा देता है, धन से आपको फायदा होता रहता है, अष्टम भाव से आपको फायदा होता ही रहता है। लेकिन अगर बुध की स्थिति खराब है तो आंखों से संबंधित समस्या होना, वाणी से संबंधित कोई विकार होना या और किसी प्रकार की कोई समस्या होना, आपको जो आपके पास पैसा है, जो आपके पास जमीन जायदाद है, उसका अचानक लॉस हो जाना और फैमिली के साथ संबंध अच्छे नहीं रहना, इस प्रकार की चीज़ें काफ़ी बार ये देता है। अब अगर अष्टम में किसी का भी बुध है तो ऐसा जातक मेहमानबाजी करने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। में बुध है तो जातक बहुत ज़्यादा उदार भी होता है कई बार, और वो मेहमानबाजी करने में बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और वो स्पेशली अपने इन लॉज की बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट भी करता है। तो अष्टम भाव में अगर बुध है आपका तो आपको किसी अनुबंध, किसी पार्टनरशिप और किसी भी प्रकार से आपको विरासत में धन मिलने की संभावना बहुत ही ज़्यादा रहती है। अष्टम भाव का बुध हमेशा एक प्राकृतिक जिज्ञासा आपके अंदर भर देता है। तो आप चाहे किसी भी विषय को आप लेके चल रहे हो, लेकिन हमेशा मन में एक तृप्ति कभी भी नहीं हो पाती, एक जो गहराई से पढ़ने की, गहराई से जांच पड़ताल करने की जो आपकी सोच है वो हमेशा के लिए बुध आपको देता है और ये बहुत ही अच्छी बात है। बुध अगर अष्टम भाव में है तो आपका जो डेथ होगी वो आपकी डेथ हो सकता है कि कोई श्वास से संबंधित बीमारी की वजह से हो सकती है और आपके शरीर में जान हमेशा बनी रहेगी। तो कुछ इस प्रकार के परिणाम रहते हैं जब भी बुध अष्टम भाव में।